हिन्दू पुराणों में भगवान शिव के 7 पुत्रों का उल्लेख मिलता है। 1 कार्तिकेय, 2 गणेश, 3 सुकेश, 4 अयप्पा, 5 जालंधर, 6 भौमा, 7 अंधक। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव की 5 नागकन्याएं और 3 कन्याएं थीं। नाग कन्याओं की जन्म कथा के अनुसार भगवान शिव और माता पार्वती सरोवर में ध्यान मग्न थे कि उसी समय भगवान शिव के मुख पर एक मंद मुस्कान आई। उस मुस्कान से 5 मोती पसीना सरोवर में झड़कर गिर गए। उन 5 मोतियों से 5 कन्याओं का जन्म हुआ। ये 5 बेटियां इंसानी रूप में नहीं थी, ये नाग कन्याएं थी। इन नाग कन्याओं का नाम जया, विषहर, शामिलबारी, देव और दोतली है। इनका वास निवास शिवलिंग की जलहरी में है। भगवान शिव की 3 कन्याओं की जन्म कथा। प्रथम अशोक सुंदरी। पद्म पुराण के अनुसार देवी पार्वती अपने अकेलेपन और उदासी से मुक्ति पाने के लिए कल्प वृक्ष से पुत्री की कामना की, जिससे एक सुंदर सी पुत्री का जन्म हुआ, इसलिए उसका नाम अशोक सुंदरी रखा गया। द्वितीय ज्योति। कई पुराणों के अनुसार देवी ज्योति का जन्म भगवान शिव के तीसरे नेत्र की दिव्य रोशनी से हुआ था, तो कई शास्त्रों के अनुसार इनका जन्म माता पार्वती के माथे के तेज से हुआ था। ज्योति को देवी ज्वालामुखी के नाम से भी जाना जाता है। उन्हें देवी रायकी के रूप में भी पूजा जाता है, जो भारत के कुछ हिस्सों में वैदिक राका से जुड़ी है। तृतीय मनसा। उनका जन्म तब हुआ था जब शिव जी का वीर्य कद्रु, जिन्हें सांपों की मां कहा जाता है, की प्रतिमा को छू गया था, इसलिए उनको शिव की पुत्री कहा जाता है, लेकिन पार्वती की नहीं। बंगाल की लोक कथाओं के अनुसार सर्पदंश का इलाज मनसा देवी के पास होता है। मनसा देवी ने समुद्र मंथन के दौरान भगवान शिव को जहर से बचाया था।